दोस्तों, सीरियल अनुपमा में तब टर्निंग प्वाइंट आ गया जब यहाँ श्रुति के सामने अनुज और अनुपमा का रिश्ता आ गया है। जिस अनुपमा को जोशी आज तक बहन मानते थे, श्रुति जिसे प्यार करती थी, अब वही अनुपमा किसी और की नहीं बल्कि खुद की बहू बनेगी श्रुति के लिए। और अब श्रुति यहाँ एक बड़ा कदम उठाने जा रही है। अब आप सभी को सीरियल अनुपमा में एक बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलेगा। अनुज और अनुपमा एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन आद्या यानी छोटी अनु की वजह से अनुपमा अनुज को स्वीकार नहीं कर रही है और कहीं ना कहीं आद्या को ही नहीं बल्कि श्रुति को भी स्वीकार नहीं कर रही है। इसकी वजह है श्रुति ने अनुज और अनुपमा के बीच की पूरी बातचीत सुन ली है और अब यहाँ श्रुति अनुज पर गंदे आरोप लगाती नजर आएगी। श्रुति कहती नजर आएंगी कि अनुज तुम किसी के नहीं हो, आपने न सिर्फ जोशी बहन यानी अनुपमा का अपमान किया है, तुमने धोखा दिया, प्यार में उसे छोड़ दिया और मेरे साथ भी वही किया। मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। मैं तुम्हें अपना पति मान रही थी और तुमने मुझसे झूठ नहीं बोला होता तो तुम मुझे बता देते कि तुम मुझसे प्यार करते हो। मेरे माता पिता मेरी और तुम्हारी शादी का सपना देख रहे हैं। अब ऐसे में श्रुति यहाँ बड़ा कदम उठाएगी। अगर श्रुति ने अनुज को छोड़ दिया, अनुज और अनुपमा जहाँ है वहीं से जाएंगे यानी टाइम स्क्वायर से, लेकिन इसके बाद श्रुति अनुज पर आरोप लगाएगी। जी हाँ, श्रुति आद्या के साथ साथ अनुज पर भी आरोप लगाने वाली है कि वे अनुज के बच्चे की मां बनने वाली थी। अनुज और वे करीब आ गए थे, वे तब करीब आए थे जब अनुज को होश नहीं था और ऐसे में श्रुति ने बच्चे को अवार्ड दिलवाया है। इधर श्रुति भी झूठे कागजात तैयार कराएगी और आद्या इसमें श्रुति का साथ देने वाली है, यानी श्रुति और आद्या ने अनुज और अनुपमा को हमेशा के लिए अलग करने की पूरी प्लानिंग कर ली है। अच्छा दोस्तों, आप क्या कहेंगे, क्या कर रहे हैं, क्या ये दोनों सही हैं या गलत? खैर, कृपया अपनी राय हमें कमेंट में लिखकर बताएं।